Nazariya Ek Zariya लेकर आया देश दुनिया की सुर्खियाँ हफ़्ते भर की। भारत और चीन के बीच लद्दाख में वर्तमान गतिरोध दूर करने के लिए शनिवार को हुई सैन्य कमांडर स्तर की वार्ता के बाद विदेश मंत्रालय ने कहा है कि दोनों देशों के बीच संबंधों के समग्र विकास के लिए सीमा क्षेत्रों में शांति और सौहार्द का माहौल बेहद आवश्यक है। चीन ने बुधवार को कहा कि दोनों देशों के वरिष्ठ सैन्य अधिकारियों के बीच 6 जून को हुए सकारात्मक बातचीत के बाद दोनों देशों की सेनाओं ने गतिरोध खत्म करने के इरादे से पूर्वी लद्दाख के कुछ इलाके से पीछे हटने का फैसला किया है। चीनी सेना गलवान वैली, पीपी 15 और हॉट स्प्रिंग इलाके में ढाई किलोमीटर पीछे हट गई है। हालाँकि कहा जा रहा है कि कई अन्य मुद्दों को सुलझाने के लिए दोनों देशों के बीच फिर से बातचीत हो सकती है। दुनिया भर में कोरोना महामारी का कहर बढ़ता जा रहा है। इस बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने चेतावनी दी है कि महामारी बदतर होती जा रही है। साथ ही WHO में कोरोना वायरस के लिए टेक्निकल प्रमुख मारिया केरखोव ने कहा कि उपलब्ध आंकड़ों से पता चलता है कि असिम्प्टोमेटिक मरीजों से दूसरों को संक्रमण फैलने की घटनाएँ बहुत कम रही हैं। वहीं Annals of Internal Medicine journal में प्रकाशित एक रिसर्च के अनुसार कोरोना से संक्रमित व्यक्ति की रिपोर्ट निगेटिव आने पर भी वह संक्रमण फैलाने की क्षमता रखता है। किसी व्यक्ति का बहुत जल्दी कोविड 19 टेस्ट किया जाए तो उसकी गलत रिपोर्ट निगेटिव आ सकती है, जबकि वह वायरस से संक्रमित हो चुका है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष तिजानी मोहम्मद बांदे ने सोमवार को कहा कि सितंबर में न्यूयॉर्क में आयोजित होने वाली संयुक्त राष्ट्र महासभा की सालाना बैठक में हिस्सा लेने के लिए दुनिया भर के नेताओं के जमा होने की संभावना नहीं है। संयुक्त राष्ट्र के 75 साल के इतिहास में पहली बार कोविड 19 महामारी की वजह से ऐसा हो रहा है। नेपाल के नए राजनीतिक नक्शे के लिए संविधान संशोधन के प्रस्ताव को नेपाली संसद के निचले सदन प्रतिनिधि सभा ने सर्वसम्मति से पास कर दिया है। इसके साथ ही भारत और नेपाल के बीच तनाव की स्थिति भी बढ़ती जा रही है। 12 जून को बिहार के सीतामढ़ी से सटे नेपाल बॉर्डर के पास नेपाली आर्म्ड पुलिस ने फायरिंग की, जिसमें एक की मौत और चार के घायल होने की खबर आई है। एक व्यक्ति को नेपाल पुलिस ने हिरासत में भी लिया है। इससे पहले 17 मई को भी नेपाल पुलिस की तरफ़ से बॉर्डर फायरिंग की खबर आई थी। हम आपको बता दें कि नेपाल और भारत के बीच खुली सीमाएँ हैं, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से नेपाल ने 22 मार्च से अपने बॉर्डर सील कर दिए हैं और तनाव के बीच नेपाल सरकार ने 15 सीमाओं पर आर्म्ड पुलिस फोर्स तैनात कर दिए हैं और 13 स्थायी आउटपोस्ट भी बनाए हैं।
कोविड 19 महामारी की वजह से दुनिया भर में गरीबी और बड़ी समस्या बनने वाली है। किंग जॉर्ज कॉलेज लंदन और ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी ने United Nation University World Institute for Development Economics Research के साथ मिलकर एक रिसर्च किया और यह अनुमान लगाया है कि दुनिया भर में गरीबों की संख्या बढ़कर एक अरब से ज़्यादा हो सकती है। वैश्विक स्तर पर आने वाली इस गरीबी में आधे लोग भारत सहित दक्षिण एशिया और पूर्वी एशिया में होंगे। वहीं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी आईएलओ के मुताबिक 20 साल में पहली बार बाल श्रमिकों की भी संख्या बढ़ने वाली है। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जसिंडा आर्डर्न ने ऐलान किया है कि उनके यहाँ अब कोविड 19 का कोई सक्रिय मामला नहीं है। उन्होंने कहा कि बीते 12 दिनों से न्यूजीलैंड के किसी अस्पताल में कोई मरीज नहीं है जो कोरोना वायरस से संक्रमित हो। न्यूजीलैंड में आधिकारिक रूप से कोविड 19 से सिर्फ़ 22 लोगों की ही मौत हुई है। इस कोरोना संकट के बीच पाकिस्तान में उस सेक्स स्कैंडल को लेकर सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है, जिसमें एक पूर्व प्रधानमंत्री सहित तीन बड़े नेताओं पर आरोप लगाया गया है। इस्लामाबाद में रहने वाली अमेरिकी ब्लॉगर cynthiaritchie का कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तीन नेताओं ने उनका यौन शोषण किया था। रिची ने तत्कालीन गृह मंत्री रहमान मलिक, पूर्व प्रधानमंत्री यूसुफ रजा गिलानी, पूर्व संघीय मंत्री मखदूम शहाबुद्दीन पर भी आरोप लगाए हैं। ऐसे ही कई नेताओं पर आरोप लगाने के बाद कई लोग रिची को देशद्रोही तो कई जासूस बुला रहे हैं। ये आरोप रिची अपने ट्विटर अकाउंट के द्वारा लगा रही हैं और इसे पाकिस्तान में महिलाओं पर होने वाले यौन शोषण के खिलाफ एक लड़ाई का नाम दे रही हैं। सरकार कोरोना से बचाने के लिए कुछ करे या ना करे, लेकिन वक्त बेवक्त शराबियों पर नज़र ज़रूर फेर लेती है। दिल्ली में 10 जून से शराब कम दाम में मिलेगी क्योंकि आप सरकार ने इसकी बिक्री पर लगाया 70 फ़ीसदी विशेष कोरोना शुल्क वापस लेने का रविवार को फैसला किया। एक अधिकारी ने यह जानकारी दी। हालाँकि अधिकारी ने बताया कि सरकार ने सभी श्रेणियों की शराब पर वैट 20 प्रतिशत से बढ़ाकर 25 प्रतिशत कर दिया है। वहीं दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजाल ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के उस फैसले को पलट दिया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि दिल्ली सरकार के अस्पतालों में सिर्फ़ दिल्ली के कोरोना मरीजों का इलाज होगा। उपराज्यपाल ने डीडीएमए अध्यक्ष के नाते अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि दिल्ली के निवासी नहीं होने के आधार पर किसी भी मरीज़ को इलाज से इनकार नहीं किया जाए। अपने जवाब में अनिल बैजाल ने बताया कि इस फैसले से समानता, जीवन जीने के संवैधानिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा था, जिसमें स्वास्थ्य का अधिकार भी शामिल है और ये मेरा अधिकार है कि मैं ऐसा ना होने दूँ। हम आपको बता दें कि यह फैसला केजरीवाल ने रविवार को लिया था।
एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने विभिन्न राज्यों द्वारा पत्रकारों के खिलाफ फर्जी आरोपों को लेकर दर्ज होने वाले मामलों पर चिंता जताई है। उनका कहना है कि पुलिस पत्रकारों के खिलाफ असंगत आरोप पर संज्ञान ले रही है और इसे एफआईआर में तब्दील कर रही है। उन्होंने पुलिस से पत्रकारों को मिले स्वतंत्रता के अधिकार का सम्मान करने का अनुरोध किया है। दिल्ली पुलिस की एफआईआर का ताज़ा मामला अनुभवी पत्रकार विनोद दुआ के खिलाफ है। दिल्ली में एक बार फिर भूकंप का झटका महसूस किया गया है। सोमवार दोपहर दो दशमलव एक तीव्रता का भूकंप आया, जिसका केंद्र हरियाणा के गुरुग्राम में बताया जा रहा है। इसके पहले झारखंड के जमशेदपुर में 5 जून को भूकंप के झटके महसूस किए गए थे, जिसकी तीव्रता चार दशमलव एक थी। कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस को देखते हुए पश्चिम बंगाल सरकार ने lockdown 30 जून तक बढ़ा दिया है। साथ ही मिजोरम सरकार ने भी lockdown दो सप्ताह के लिए बढ़ाने का फैसला किया है, जो 9 जून से लागू हुई। मणिपुर सरकार ने भी lockdown 30 जून तक बढ़ाने का फैसला पिछले सप्ताह ही ले लिया था। इसके अलावा तमिलनाडु, महाराष्ट्र और पंजाब सरकार ने भी 30 जून तक lockdown पहले ही बढ़ा दिया था। lockdown 4 अब अनलॉक 1.0 है, जिसमें केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को अपने अनुसार lockdown में ढील या सख्ती देने का जिम्मा सौंप दिया है। इसी बीच दिल्ली में बढ़ते कोरोना केसेस को देख सरकार ने अनुमान लगाया है कि दिल्ली में 31 जुलाई तक केसेस लगभग पाँच लाख पचास हजार के ऊपर जा सकते हैं। इसके बावजूद दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने न्यूज़ एजेंसी एएनआई को बयान दिया कि lockdown बढ़ाया नहीं जाएगा। आसाम के तिनसुकिया जिले के बागजन में स्थित सरकारी gas company Oil India Limited के गैस के कुएँ में विस्फोट के बाद मंगलवार को भीषण आग लग गई। मौके पर राहत कार्य के लिए एनडीआरएफ की एक टीम मौजूद थी। इस घटना में दो दमकल कर्मी की मौत हो गई और चार घायल हैं। इस कुएँ में 27 मई को भी विस्फोट हुआ था, जिसके बाद से तेल और गैस का रिसाव जारी था, जिसको काबू करने के लिए सिंगापुर के विशेषज्ञ और कई इंजीनियर्स भी मौजूद थे। गैस पर काबू पाया जाता इससे पहले ही यह हादसा हो गया। इस कोरोना महामारी के दौरान कभी प्रवासी मजदूरों की दुखद मौत, कभी डॉक्टर्स पर पत्थरबाजी, तो कभी हेल्थ वर्कर्स की तनख्वाह ना मिलने पर हड़ताल पर जाने की खबरें आती ही रही। इसी बीच अस्पतालों से लाश खो जाने की खबरें आई। कहीं लाशें कचरे के ढेर में मिल रही हैं तो कहीं कचरे की गाड़ियों से लाशें हटाई जा रही हैं। वहीं दिल्ली में मौत के आंकड़ों में हेराफेरी की खबरें सामने आई। दिल्ली सरकार के मुताबिक कोरोना वायरस से मरने वालों की संख्या नौ सौ चौरासी है, तो नगर निगम के मुताबिक यह संख्या दो हजार अंठानवे है। नगर निगम के चेयरमैन जयप्रकाश का कहना है कि दिल्ली सरकार ने सहयोग नहीं किया है, इसी कारण मौत के आधिकारिक आंकड़ों में अंतर देखा जा रहा है। हम आपको बता दें कि दिल्ली सरकार के ऊपर पहले भी आधिकारिक आंकड़ों को सही तरीके से ना बताने के आरोप लगते रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने पालघर भीड़ हिंसा मामले में महाराष्ट्र सरकार और अन्य को जनहित याचिका पर जवाब दाखिल करने के लिए कहा है। भीड़ द्वारा पीट पीट कर की गई हत्या के मामले की जाँच सीबीआई, एनआईए से कराए जाने के अनुरोध करने वाली याचिकाओं पर महाराष्ट्र सरकार से जवाब मांगा। अब इस मामले की अगली सुनवाई जुलाई के दूसरे हफ़्ते में होगी। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार असिस्टेंट बेसिक टीचर्स की भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगाने के सिंगल बेंच के फैसले को स्थगित कर दिया है। सिंगल जज बेंच ने तीन जून को भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगाने का आदेश दिया था, जिसके बाद इस प्रक्रिया पर भी संदेह के सवाल उठ रहे थे। जीएसटी काउंसिल की चालीसवीं बैठक शुक्रवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के अध्यक्षता में हुई। कोरोना संकट के बीच हुए इस बैठक में जीएसटी काउंसिल के सभी सदस्य वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े और कई मुद्दों पर चर्चा की। स्वास्थ्य मंत्रालय के गुरुवार के बयान के अनुसार भारत में कोरोना का रिकवरी रेट उनचास दशमलव दो फ़ीसदी हो गया है। ठीक हुए मरीजों की संख्या एक्टिव केस से ज़्यादा हो गई है और आईसीएमआर के अनुसार भारत में कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं है और अन्य देशों के मुकाबले मृत्यु दर भी कम है। इसके बावजूद भारत लगभग तीन लाख दस हज़ार एक्टिव केस के साथ पूरे विश्व में चौथे स्थान पर पहुँच गया है, जहाँ मृतकों की संख्या लगभग 8,800 के करीब है। वहीं पूरे विश्व में एक्टिव केस 77 लाख के पार हैं और मृतकों की संख्या चार लाख उनतीस हज़ार के पार। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। मिलते हैं अगले हफ़्ते। नमस्कार।